नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है gk sansar पे। आज के इस वीडियो सेशन में हम सब vit aayog, niti aayog और गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी gst के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ इससे रिलेटेड सभी एमसीक्यू को भी करेंगे जो कि हमारी प्रतियोगी परीक्षाओं में देखने को मिल सकता है या फिर पूछे गए हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड देखिएगा और फाइनली जब आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो सबसे पहले बात हम करते हैं vit aayog के बारे में, उसके बाद हम देखेंगे नीति आयोग और उसके बाद देखेंगे गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी gst और उसके बाद हम यहाँ पर एमसीक्यू करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं vit aayog के बारे में। देखिए, संविधान का अनुच्छेद 280 जो है इसमें केंद्रीय वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद 280 में। वित्त आयोग का जो गठन है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा 5 वर्षों के लिए किया जाता है और आवश्यकता अनुसार 5 साल से पहले भी किया जा सकता है, ये प्रावधान दिया गया है। वित्त आयोग जो है एक संवैधानिक सलाहकारी निकाय है और इसको मानने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती है। याद रखिएगा, वित्त आयोग क्या है? एक संवैधानिक या सलाहकारी निकाय है, इसको मानने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती है, सरकार के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको मानना है या नहीं मानना है। वित्त आयोग में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष और 4 अन्य सदस्य नियुक्त किए जाते हैं, यानी कि कुल मेंबर जो होते हैं 5 होते हैं। इसमें एक जो होता है वो प्रेसिडेंट होता है यानी अध्यक्ष होता है और 4 अन्य सदस्य होते हैं। वित्त आयोग का अध्यक्ष वही व्यक्ति होगा जिसे सार्वजनिक मामलों में पर्याप्त अनुभव होगा। ठीक है, वित्त आयोग का अध्यक्ष कोई नहीं बन सकता, वही बन सकता है जो व्यक्ति सार्वजनिक मामलों में पर्याप्त अनुभव रखता हो। आगे देखिए, सदस्यों के लिए कहा गया है कि ऐसे व्यक्ति को सदस्य बनाया जाएगा जो उच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने की योग्यता रखता हो या वित्तीय मामलों का अच्छा विशेषज्ञ रहा हो। ठीक है, कंडीशन क्या है सदस्य बनने के लिए, मेंबर बनने के लिए जो कंडीशंस हैं वो हैं कि ऐसे व्यक्ति जो उच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने की योग्यता रखता हो या वित्तीय मामलों का अच्छा विशेषज्ञ हो, वही इसका सदस्य बन सकता है, मेंबर बन सकता है। वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की योग्यता क्या होगी, इसको निर्धारित करने का अधिकार संसद को प्राप्त है। ठीक है, वित्त आयोग का अध्यक्ष और सदस्यों की योग्यता क्या होगी, इसको निर्धारण करने का जो अधिकार है वह संसद को दिया गया, संसद को प्राप्त है। वित्त आयोग का मुख्य कार्य जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच करों के वितरण की हिस्सेदारी तय करना है। ठीक है, वित्त आयोग का मुख्य कार्य क्या है? केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच जो टैक्स है उसके वितरण, उसके वितरण का हिस्सा जो है वो तय करना इसका मुख्य कार्य होता है। ठीक है, हिस्सेदारी कितना राज्य सरकार को मिलेगा, कितना केंद्र सरकार को मिलेगा, ये तय कौन करता है? वित्त आयोग करता है। अब देखिए, वित्त आयोग जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच का वितरण जो होता है उसका लेखा जोखा भी रखता है, जो प्रतिवर्ष राष्ट्रपति को सौंपता है और राष्ट्रपति दोनों सदनों के सामने इसे प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, वित्त आयोग जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच का जो वितरण है उसका लेखा जोखा रखता है और प्रतिवर्ष वो क्या करता है, किससे सौंपता है अपनी रिपोर्ट? राष्ट्रपति को सौंपता है और राष्ट्रपति दोनों सदनों में उसे प्रस्तुत करते हैं।
केंद्र और राज्यों के मध्य वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु तो मुख्य एजेंसी vit aayog है। केंद्र और राज्य के बीच अगर कोई वित्तीय विवाद है तो उसको कौन निपटाएगा? vit aayog निपटाएगा। प्रथम vit aayog का जो गठन है वह उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, ठीक है। प्रथम vit aayog का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। प्रथम vit aayog के अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी थे और ये रहे थे उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ सत्तावन तक। याद रखिएगा, हमारे देश में पहला vit aayog का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था और प्रथम vit aayog के अध्यक्ष केसी नियोगी थे, जो कि उन्नीस सौ बावन से सत्तावन तक रहे थे। वर्तमान में पंद्रहवां vit aayog कार्यरत है, ठीक है, और पंद्रहवें vit aayog के अध्यक्ष जो है वो है एन के सिंह। कौन है? एन के सिंह। इसे आप नोट कर लीजिएगा, पंद्रहवें vit aayog के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। और चौदहवें vit aayog जो कि दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार बीस तक रहा, ठीक है, इसे नोट कर, सही कर लीजिएगा, दो हज़ार बीस तक रहा, ठीक है, दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार बीस, इसके अध्यक्ष थे why we Reddy. कौन थे? Why we Reddy, ठीक है। चौदहवां vit aayog दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार बीस तक रहा, इसके अध्यक्ष थे why we Reddy और वर्तमान में पंद्रहवां vit aayog चल रहा है, इसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह। बाईस नवंबर दो हज़ार सत्रह को पंद्रहवें vit aayog के गठन की मंजूरी मिलने के बाद एन के सिंह को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया, ठीक है। बाईस नवंबर दो हज़ार सत्रह को पंद्रहवां vit aayog की सिफारिश की गई, गठन किया गया और इसके बाद एन के सिंह को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया। आर्थिक मामलों के पूर्व सचिव शक्तिकांत दास, पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहकार अशोक लाहिड़ी, नीति आयोग के सदस्य रमेश चंद्र तथा जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अनूप सिंह पंद्रहवें आयोग के अध्यक्ष बनाए गए, ठीक है। और आपको पता है शक्तिकांत दास अभी कौन है? आरबीआई के गवर्नर हैं। पंद्रहवें vit aayog की सिफारिश जो है एक अप्रैल दो हज़ार बीस से शुरू होकर अगले पांच साल यानी कि दो हज़ार बीस से लेकर दो हज़ार पच्चीस तक की अवधि के लिए रहेगी, ठीक है। पंद्रहवें vit aayog का कार्यकाल कब तक रहेगा? दो हज़ार पच्चीस तक। राज्य vit aayog का गठन जो है यह अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस आई के तहत किया जाता है, ठीक है। याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जो vit aayog है इसका गठन आर्टिकल दो सौ अस्सी के तहत किया जाता है, लेकिन राज्य vit aayog का गठन जो है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस आई के तहत किया जाता है। इस चीज को आप जरूर रखिएगा, दो सौ तैंतालीस वन के तहत इसको रखा गया है, ठीक। अब बात करते हैं नीति आयोग के बारे में, ठीक है। नीति आयोग जो है भारत सरकार द्वारा एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को गठित एक नई संस्था है जिसे योजना आयोग के स्थान पर बनाया गया। किसके स्थान पे? योजना आयोग के स्थान पे। नीति आयोग एक गैर संवैधानिक निकाय, ठीक है, संवैधानिक निकाय नहीं है बल्कि गैर संवैधानिक निकाय है। नीति आयोग का पूर्ण रूप अगर यानी फुल फॉर्म की बात करें तो क्या होता है? राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। और अगर इसको इंग्लिश में देखेंगे तो national institution for transforming India इसका फुल फॉर्म होता है। नीति आयोग का मुख्यालय दिल्ली में है।
और नीति आयोग भारत सरकार का क्या है? एक थिंक टैंक है। क्या है? थिंक टैंक है। नीति आयोग योजना आयोग की तरह कोई वित्तीय आवंटन नहीं करता। याद रखिएगा, ये कोई भी वित्तीय आवंटन नहीं करता है। नीति आयोग का प्राथमिक कार्य सामाजिक एवं आर्थिक मुद्दों पर सरकार को सलाह देने का है, ताकि सरकार ऐसी योजनाओं का निर्माण करे जो लोगों के हित में है। ठीक है, इसका कार्य क्या है? प्राथमिक कार्य सामाजिक एवं आर्थिक मुद्दों पर सरकार को सलाह देने का है, ताकि सरकार ऐसी योजनाओं का निर्माण कर सके जिससे कि लोगों का हित हो। आयोग के लिए तेरह सूत्री उद्देश्य रखे गए हैं। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए नीति आयोग कितने सूत्रीय उद्देश्य के तौर पे काम करता है, तो तेरह सूत्री। नीति आयोग की संरचना में कौन कौन होते हैं? अध्यक्ष होते हैं, उपाध्यक्ष होते हैं, सीईओ होते हैं, पूर्णकालिक सदस्य जिसके हम जिसे हम बोलते हैं फुल टाइम मेंबर, पदेन सदस्य होते हैं और शासी परिषद तथा विशेष आमंत्रित सदस्य भी इसमें शामिल किए जाते हैं। अगर हम सदस्यों की बात करें तो पूर्णकालिक सदस्यों की संख्या जो होती है वह पाँच होती है, जिनमें राज्य मंत्री के बराबर दर्जा प्राप्त होता है। ठीक है, पूर्णकालिक सदस्यों की संख्या कितनी होती है? पाँच होती है, जिन्हें राज्य मंत्री के बराबर का दर्जा मिला होता है, प्राप्त होता है। पदेन सदस्य की अधिकतम संख्या जो हो सकती है वो चार होती है। ठीक है, कितनी होती है? चार होती है, जो प्रधानमंत्री द्वारा नामित होते हैं। ठीक है, पदेन सदस्य की अधिकतम संख्या चार और पूर्णकालिक सदस्यों की संख्या पांच। ठीक है, लेकिन पदेन सदस्य की जो नाम होगा, जो नामित किया जाएगा, वो प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाएगा। शासी परिषद यानी कि गवर्निंग काउंसिल में भारत के सभी मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के राज्यपाल या प्रशासक जो होते हैं वह शामिल होते हैं। ठीक है, शासी परिषद के अंतर्गत। और विशेष आमंत्रित सदस्य में विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञ शामिल होते हैं जिन्हें प्रधानमंत्री द्वारा नामित किया जाता है। ये कौन चुनेगा? प्रधानमंत्री। ठीक है, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होते हैं? देश के प्रधानमंत्री होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो श्री नरेंद्र मोदी हैं, जो कि हमारे देश के अभी वही प्रधानमंत्री है। ठीक है, नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष देखिए यहाँ पे दिया भी है आपको नरेंद्र मोदी। ठीक है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति जो है वो किसके द्वारा होता है? प्रधानमंत्री द्वारा तो। ठीक है, प्रधानमंत्री ही उपाध्यक्ष की नियुक्ति करता है। उपाध्यक्ष को कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है। जो उपाध्यक्ष होता है उसका दर्जा अगर देखा जाए तो कैबिनेट मंत्री के बराबर होता है। और जो सीईओ होता है, ठीक है, ये भारत सरकार का सचिव स्तर के अधिकारी होता है, जिसे निश्चित कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त किया जाता है। इसकी भी नियुक्ति जो है प्रधानमंत्री ही करते हैं। नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष, तो प्रथम अध्यक्ष भी नरेंद्र मोदी है, क्योंकि 2014 से प्रधानमंत्री हैं और 2015 में अस्तित्व में आया, तो पहले अध्यक्ष भी नरेंद्र मोदी हैं और वर्तमान में भी है। ठीक है, नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया थे और प्रथम सीईओ की बात करें तो वो थी सिंधु श्री खुल्लर। याद रखना आपको, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया और प्रथम सीईओ सिंधु श्री खुल्लर थे। नीति आयोग के क्रियान्वयन का दायित्व जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार पर होता है। ठीक है, नीति आयोग के क्रियान्वयन का दायित्व जो है केंद्र और राज्य दोनों पर होता है।
योजनाओं को अंतिम स्वीकृति और अनुमोदन राष्ट्रीय विकास परिषद यानी एनडीसी करता है। ठीक है, और राष्ट्रीय विकास परिषद के भी अध्यक्ष जो होते हैं वह प्रधानमंत्री होते हैं, इस चीज को भी आप याद रखिएगा। तो ये तो बात रही नीति आयोग की। अब बात करते हैं vit aayog को हम लोगों को देखा, नीति आयोग देखा, अब बात करते हैं gst का। ठीक है, तो चलिए gst के बारे में हम सब चर्चा देखिए। gst को हम बोलते हैं गुड्स एंड सर्विस टैक्स। विश्व में gst सबसे पहले फ्रांस में लागू हुआ था और कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में। भारत में gst कब लागू हुआ? 1 जुलाई 2017 को, और 1 जुलाई को gst दिवस के तौर पे मनाया जाता है। और हमारे देश में जो gst लागू किया गया ये कनाडा देश के मॉडल पर आधारित है। ठीक है, पहला बार gst जो लागू किया गया फ्रांस में किया गया उन्नीस सौ चौवन में। हमारे देश में 1 जुलाई 2017 से gst लागू है और हमारे देश का जो gst मॉडल है वो कनाडा पे आधारित है। gst का पूर्ण रूप क्या होता है? गुड एंड सर्विस टैक्स यानी वस्तु एवं सेवा कर। gst के लिए 122वां संविधान संशोधन बिल जो है 2016 में संसद में लाया गया था। ठीक है, 122वां संविधान संशोधन बिल 2016 में संसद में लाया गया था, जो कि gst के लिए था। gst विधेयक के पक्ष में कुल 336 वोट और विपक्ष में 11 वोट पड़े थे। ठीक है, आगे बात करते हैं, लोकसभा द्वारा gst बिल जो है 3 अगस्त 2016 को पारित हुआ और राज्यसभा द्वारा ये जो पास हुआ gst बिल वो 8 अगस्त 2016 को पास हुआ, यानी 5 दिन बाद। gst बिल पर राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी कब दी? 8 सितंबर 2016 को। देखिए यहाँ पे दो चीज़ों को आपको याद रखना है कि लोकसभा द्वारा जो gst पास हुआ वो 3 अगस्त 2016 को हुआ, लेकिन राज्यसभा ने इसे कब पास किया? 8 अगस्त 2016 को। लेकिन तब तक ये कानून नहीं बना था। लेकिन जब 8 सितंबर 2016 को, ठीक है, 8 सितंबर 2016 को जब राष्ट्रपति ने इस पर अपने हस्ताक्षर कर दिए, सिग्नेचर कर दिए, उसके बाद एक कानून का रूप ले लिया और gst बिल पारित हुआ। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे हम 101वां संविधान संशोधन अधिनियम जो है 2016, इसके द्वारा भारत में gst को लागू किया गया। ठीक है, यहाँ पे हम लोगों को देखा gst के लिए 122वां संविधान संशोधन बिल 2016 में संसद में लाया गया था, लेकिन जिसके तहत लागू किया गया gst वह है 101वां संविधान संशोधन अधिनियम। ठीक है, 2016। gst अप्रत्यक्ष एवं गंतव्य आधारित कर है। ठीक है, gst जो है वो अप्रत्यक्ष और गंतव्य आधारित टैक्स है, कर है। भारत में gst लागू करने का जो सुझाव है यह किस समिति ने दिया था? बहुत बार इस क्वेश्चन को पूछा गया, 2 से 3 बार इस क्वेश्चन को पूछ लिया गया है एग्जामिनेशन में, जैसे एसएससी में पूछा गया है, रेलवे में पूछा गया है, यूपीपीसीएस में पूछा गया है, प्री में। तो gst लागू करने का जो सुझाव है विजय केलकर समिति ने दिया था। ठीक है, सर्वप्रथम gst बिल का प्रारूप तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो थे असीम दास गुप्ता। कौन थे? असीम दास गुप्ता। चलिए आगे देखते हैं, gst का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो है अमिताभ बच्चन। ठीक है, gst का ब्रांड एम्बेसडर है अमिताभ बच्चन।
gst बिल को सर्वप्रथम पारित करने वाला जो भारतीय राज्य है वो है असम, और कब पारित हुआ था? 12 अगस्त 2016 को। ठीक है, gst के अंतर्गत 17 अप्रत्यक्ष कर और 23 अधिभार यानी जो सेस कहते हैं इसको शामिल किया गया है। gst संख्या में कुल 15 डिजिट होते हैं। कितने डिजिट होते हैं? 15 डिजिट होते हैं। gst के अंतर्गत निर्धारित की गई जो दर है, जो रेट है, वो चार प्रकार के टैक्सेस हैं, 5%, 12%, 18% और 28%। gst परिषद जो होता है इसके अध्यक्ष जो होते हैं वित्त मंत्री होते हैं। ठीक है, और gst परिषद की जो स्थापना है वो 12 सितंबर 2016 को की गई थी। ठीक है, 12 सितंबर 2016 को gst परिषद की स्थापना की गई और इसके अध्यक्ष जो होते हैं वह वित्त मंत्री होते हैं, फिनेंस मिनिस्टर होते हैं। संविधान के अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए के तहत gst परिषद का गठन किया गया। देखिए, gst परिषद का तो गठन हुआ 12 सितंबर 2016 को, लेकिन इसको जो गठन किया गया वह अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए के तहत किया गया है। gst परिषद का मुख्यालय जो है दिल्ली में है और इसमें सम्मिलित सदस्यों की कुल संख्या जो है वो 33 है। ठीक है, इसमें कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? 33 है। और देखिए, gst को तीन भागों में बांटा गया है, एक सीजीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। एसजीएसटी की बात करें तो ये राज्य सरकार लगाती है, यानी स्टेट के द्वारा लगाया जाता है, और ये सीजीएसटी यानी सी फॉर सेंट्रल, सेंट्रल सरकार लगाती है, केंद्र सरकार लगाती है। और आईजीएसटी का फुल फॉर्म अगर हम देखें तो integrated goods and service taxes को कहा जाता है। ठीक है, शराब, पेट्रोलियम वस्तुएं, शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं को gst से बाहर रखा गया है। ठीक है, शराब, पेट्रोलियम और शिक्षा और स्वास्थ्य को gst से बाहर रखा गया है। ठीक, gst चोरी करने वालों पर 5 वर्ष के लिए कारावास का प्रावधान है, यानी कि 5 वर्षों के लिए जेल हो सकती है। ठीक है, राज्यों को gst से होने वाले नुकसान की भरपाई केंद्र सरकार द्वारा 5 वर्षों तक की जाएगी। कितने वर्षों तक? 5 वर्षों तक। ठीक है, ये प्रावधान रखा गया। और भारत जो है gst लागू करने वाला एक सौ इकसठवां देश बन गया है। ठीक है, भारत में gst जो लागू हुआ उसके साथ ही एक सौ इकसठवां देश हो गया gst लागू करने वाला। तो ये तो रहा समरी, सार रहा। अब हम बात करते हैं जो हम लोगों ने पढ़ा अभी vit aayog के बारे में, niti aayog के बारे में और gst के बारे में। अब इनसे रिलेटेड हम सब एमसीक्यू करेंगे जो कि हमारे प्रतियोगी परीक्षाओं में आ सकते हैं, पूछे गए हैं, तो आप तैयार रहिए। और चलिए हम क्वेश्चंस को लगा। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि नीति आयोग का गठन कब किया गया? नीति आयोग का गठन जो है ये कब किया गया? आप भी कमेंट कीजिए साथ में और ट्राई कीजिए, है ना, इनका आंसर देने का। नीति आयोग का गठन जो है 1 जनवरी 2015 को किया गया और किसके जगह पे किया गया? योजना आयोग के स्थान पे किया गया। ठीक है, 1 जनवरी 2015 को। नीति आयोग किस प्रकार की संस्था है? नीति आयोग जो है वह किस प्रकार की संस्था है? संवैधानिक है, कानूनी है, गैर संवैधानिक है या फिर आर्थिक है? तो नीति आयोग जो है एक गैर संवैधानिक संस्था है। कैसा है? गैर संवैधानिक संस्था है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, नीति आयोग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? नीति आयोग का मुख्यालय कहाँ है? न्यू दिल्ली में। कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। ठीक है, विश्व में सर्वप्रथम gst कहाँ लागू हुआ था? विश्व में पहली बार gst को कहाँ लागू किया गया था? अमेरिका, इंग्लैंड, जर्मनी या फ्रांस? तो कहाँ किया गया था? फ्रांस में किया गया था। हम लोगों ने देखा कब किया गया था? 1954 में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भारत में सर्वप्रथम gst कब लागू हुई या कब लागू किया गया? भारत में gst कब लागू किया गया? चलिए बताइए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या रहेगा? 1 जुलाई 2017। कब किया गया लागू भाई? 1 जुलाई 2017 को। और याद रखना है आपको कि 1 जुलाई को gst दिवस के तौर पे मनाया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद में केंद्रीय vit aayog का प्रावधान किया गया है? वह कौन सा आर्टिकल है जिसके अंतर्गत vit aayog का प्रावधान किया गया है? तो कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 280, अनुच्छेद 280 है ना। अनुच्छेद 280 में प्रावधान है कि केंद्रीय वित्त आयोग का गठन किया जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, vit aayog किस प्रकार की संस्था है? vit aayog किस प्रकार की संस्था है? चलिए बताइए, vit aayog किस प्रकार की संस्था है? संवैधानिक है, गैर संवैधानिक है, दोनों है या इनमें से कोई नहीं है? तो कैसी संस्था है? संवैधानिक संस्था। ठीक है, vit aayog एक संवैधानिक संस्था है। नीति आयोग की घोषणा कब की गई थी? देखिए, हम लोगों को देखा नीति आयोग का जो स्थापना हुआ वह 1 जनवरी 2015 को हुआ। ठीक है, लेकिन इसकी घोषणा कब की गई थी ये आपसे पूछा गया। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे उसके बाद ही इसकी घोषणा हुई है। तो ये कब हुआ है? 15 अगस्त 2014 को। ठीक है, 2014 में पहली बार प्रधानमंत्री के तौर पे इलेक्ट हुए थे, बने थे मतलब नरेंद्र मोदी, उसके बाद ही इसकी घोषणा की गई। और ये कब किया गया? 15 अगस्त 2014 को। ठीक है, भारत सरकार का थिंक टैंक किसे कहा जाता है? भारत सरकार का थिंक टैंक किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है नीति आयोग को, है ना। हम लोग को देखा ना, भारत सरकार का थिंक टैंक क्या है? नीति आयोग है। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं या कौन होता है? चलिए बताइए, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? फटाफट बताइए, कौन होता है? प्रधानमंत्री। ठीक है, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। नीति आयोग के प्रथम, प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? ठीक है, प्रथम अध्यक्ष, नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष, जैसे कि हम लोगों ने देखा कि प्रधानमंत्री होते हैं, और एक कब आया? 2015 में आया, और उस वक्त प्रधानमंत्री कौन थे? नरेंद्र मोदी थे। तो नरेंद्र मोदी जो है नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष हैं और वर्तमान में भी हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए प्रश्न संख्या 12 कहता है कि नीति आयोग के बाद हम लोग बात कर रहे हैं vit aayog, है ना। राज्य vit aayog का गठन किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? राज्य vit aayog का जो गठन है वह कौन से अनुच्छेद के तहत किया जाता है? तो किया जाता है कौन से? अनुच्छेद 243 झ के तहत, ठीक है। अनुच्छेद 243 झ के तहत इसका गठन किया जाता है राज्य vit aayog का। क्लियर। चलिए आगे देखिए, केंद्र और राज्यों के बीच टैक्स का जो विभाजन होता है, कर का जो विभाजन होता है, वो कौन करता है? कौन करता है? तो ये करता है vit aayog, ठीक है। कौन करता है? Vit aayog. चलिए आगे देखिए, 14 नंबर क्वेश्चन है कि प्रथम vit aayog का गठन कब किया गया? प्रथम vit aayog का गठन कब किया गया? प्रश्न संख्या 14 का सही जवाब क्या रहेगा? 1951 में, ठीक है। कब किया गया? 1951 में। प्रथम vit aayog के अध्यक्ष कौन थे? प्रथम vit aayog का अध्यक्ष कौन थे? तो थे केसी नियोगी, और ये कब तक रहे थे? 1952 से 57 तक, ठीक है। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि 15वें vit aayog को मंजूरी कब मिली? 15वें vit aayog को मंजूरी कब मिली बताइए। 15वें vit aayog को मंजूरी कब मिली? तो ये मिला 22 नवंबर 2017 को। कब मिला? 22 नवंबर 2017 को, ठीक है। नीति आयोग का प्राथमिक कार्य क्या है? नीति आयोग का प्राथमिक कार्य क्या है? तो हम लोगों ने देखा कि इसका प्राथमिक कार्य जो है सामाजिक और आर्थिक मुद्दों पर सलाह देना, जिसके बाद सरकार जो है उससे रिलेटेड योजना लाए और उससे लोगों का हित हो। ये प्राथमिक कार्य है किसका? नीति आयोग का, क्योंकि ये सरकार का थिंक टैंक कहलाता है। आगे देखिए प्रश्न संख्या 18 क्या कह रहा है? 18 संख्या कह रहा है नीति आयोग के उपाध्यक्ष को किस स्तर का दर्जा प्राप्त होता है? नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष होते हैं, जो कि अभी कौन है? राजीव कुमार, है ना, राजीव कुमार अभी हैं। तो इन्हें किस स्तर का दर्जा प्राप्त है अभी, या किस दर्जा का प्राप्त होता है उपाध्यक्ष को? तो अगर हम बात करते हैं इसके बारे में तो कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है, ठीक है। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन हुए? नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष की बात करें तो कौन थे? तो थे अरविंद पनगड़िया। कौन थे? अरविंद पनगड़िया, ठीक है। और अगर हम वर्तमान में देखें तो कौन है? राजीव कुमार, है ना। आगे देखती है प्रश्न संख्या 20 कहता है कि नीति आयोग के प्रथम सीईओ कौन हुए?
चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो हुए पहली, वो कौन हुए? तो वो थे सिंधु श्री खुल्लर। कौन थे? सिंधु श्री खुल्लर। ठीक है, चलिए आगे देखिए, प्रश्न संख्या 21, केंद्रीय vit aayog का गठन कौन करता है? केंद्रीय vit aayog का गठन कौन करता है? हम लोगों ने देखा vit aayog जो है एक संवैधानिक संस्था है और इसका जो प्रावधान है वो अनुच्छेद 280 के अंतर्गत है, लेकिन इसका गठन कौन करता है? तो कौन करता है भाई? वो करता है राष्ट्रपति। ठीक है, कौन करता है? राष्ट्रपति। प्रश्न संख्या 22 देखते हैं, नीति आयोग के क्रियान्वयन का दायित्व किस पर है? नीति आयोग का क्रियान्वयन का दायित्व जो है वो किस पर है? तो हम लोगों ने देखा सार में, हम लोगों ने देखा सार संग्रह के अंतर्गत कि इसका जो जिम्मा होता है, दायित्व जो होता है वो केंद्र पर भी होता है और राज्य सरकार पर भी होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका करेक्ट रहेगा। वर्तमान में 15वां vit aayog चल रहा है, तो 15वें vit aayog के अध्यक्ष कौन है? 15वें vit aayog के अध्यक्ष कौन है? कौन है? एन के सिंह। कौन है? एन के सिंह। ठीक है, 15वें vit aayog के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर आपका क्या रहेगा? ऑप्शन ए। और ए 2020 से स्टार्ट होकर 2000 कब तक चल रहा है? 25 तक। ठीक है, क्लियर। चलिए अब यहाँ पे देखिए प्रश्न संख्या 24 कहता है 14वें vit aayog के अध्यक्ष कौन थे? 14वें vit aayog के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? Why we Reddy थे। कौन थे? Why we Reddy थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई वित्तीय आवंटन नहीं करता है। कौन है जो कि कोई भी वित्तीय आवंटन नहीं करता है? ध्यान से क्वेश्चन को देखना है और आंसर करना फटाफट। तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? नीति आयोग। ठीक है, नीति आयोग जो है वह किसी प्रकार का वित्तीय आवंटन नहीं करता है। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या 26 देखिए, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारत में gst लागू किया गया? वह कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम है जिसके द्वारा भारत में gst को लागू किया गया? तो हम लोगों ने देखा, ध्यान से अगर आप लोगों ने देखा होगा तो एक सौ एकवां, ठीक है, एक सौ एकवां संविधान संशोधन जो है इसी के अंतर्गत भारत में gst लागू किया गया। अब देखिए gst बिल पर राष्ट्रपति ने मंजूरी कब प्रदान की? gst बिल पर राष्ट्रपति ने जब मंजूरी प्रदान की उसके बाद ही ये कानून के तौर पे आया। तो ये कब किया गया उनके द्वारा? तो ये 8 सितंबर 2016 को किया गया। कब किया गया? 8 सितंबर 2016 को। ठीक है, प्रश्न संख्या 28 देखिए क्या कहता है कि भारत में gst को किस समिति के सिफारिश के आधार पर लागू किया गया? कौन सी वह समिति थी जिसने gst को लागू करने के लिए सुझाव दिया था, सिफारिश की थी? तो वह समिति था, कौन सा समिति था भाई? विजय केलकर समिति, है ना, विजय केलकर समिति is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि gst का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो कौन है? अमिताभ बच्चन। ठीक है, gst बिल पारित करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? gst बिल पारित करने वाला प्रथम राज्य की अगर हम बात करते हैं तो है आपका असम। कौन है? असम। ठीक है, gst के अंतर्गत कुल कितने अप्रत्यक्ष कर को शामिल किया गया है? तो कितने अप्रत्यक्ष कर हैं? सत्रह। कितने हैं? सत्रह। ठीक है, gst संख्या में कुल कितने डिजिट होते हैं? gst संख्या में कुल कितने डिजिट होते हैं? इस क्वेश्चन को कई दफा पूछा गया है, है ना। तो यह है आपका पंद्रह, पंद्रह डिजिट होते हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए अगला जो प्रश्न कहता है कि राज्य vit aayog का गठन कौन करता है? राज्य vit aayog का गठन कौन करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अगर थोड़ा सा भी आप यहाँ पे माइंड लगाएंगे तो आंसर कर जाएंगे आप। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? राज्यपाल। याद रखिएगा, जो केंद्र में जो vit aayog का गठन होता है, vit aayog का, वो होता है राष्ट्रपति के द्वारा, और राज्य में जब करता है तो करता है राज्यपाल। ठीक है, इस चीज को आप नोट कीजिएगा। चलिए, gst परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? gst परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो कौन होते हैं? वित्त मंत्री। ठीक है, gst परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? वित्त मंत्री होते हैं। gst परिषद की स्थापना कब की गई? gst परिषद की स्थापना की हम बात करते हैं तो हम लोगों ने देखा कि ये किया गया था 12 सितंबर 2016 को। ठीक है, gst परिषद के अध्यक्ष होते हैं वित्त मंत्री, और gst परिषद की स्थापना जो है 12 सितंबर 2016 को किया गया था। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। ठीक है, आगे देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत gst परिषद का गठन किया गया है? वह कौन सा संविधान का अनुच्छेद है जिसके अंतर्गत gst परिषद का गठन किया गया है? तो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए। ठीक है सर, इसी के अंतर्गत हमारे देश में gst परिषद का गठन किया गया। gst परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है, यानी हेडक्वार्टर कहाँ है? हम तो हम लोगों ने देखा, बात भी किया, न्यू दिल्ली में है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट रहेगा। अब देखिए, vit aayog का गठन किया जाता है, कितने वर्ष के लिए vit aayog का गठन किया जाता है? तो यहाँ पे अगर सही आंसर पूछा जाए तो होगा पाँच वर्ष के लिए। ठीक है, और आवश्यकता अनुसार राष्ट्रपति इससे पहले भी कर सकते हैं। विश्व स्तर पर gst लागू करने में भारत का क्रम क्या है, कौन सा स्थान आता है विश्व भर में? तो पहला स्थान तो है फ्रांस का, जो कि उन्नीस सौ चौवन में इसको लागू किया था, और हमारे देश का आता है एक सौ इकसठवां, और ये कब लागू किया? एक जुलाई 2017 को। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, gst परिषद में सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है या कितनी है? कितनी है भाई? हम लोगों ने देखा कितनी है, तैतीस, थर्टी थ्री। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का gst किस देश के मॉडल पर आधारित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे देश में एक जुलाई 2017 को gst लागू किया गया और हमारे देश का जो gst मॉडल है वह कनाडा पे बेस्ड है। ठीक है, किस पे? कनाडा पे। चलिए आगे देखते हैं, सर्वप्रथम gst बिल का प्रारूप तैयार करने वाले समिति के अध्यक्ष कौन थे? विजय केलकर समिति के सिफारिश पर तो इसको लागू किया गया, लेकिन जो इसका ड्राफ्टिंग हुआ gst बिल का, उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? कौन थे भाई? तो थे असीम दास गुप्ता। तो इस तरह से vit aayog, niti aayog और gst के बारे में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे हम लोगों ने देखा, साथ ही साथ उनके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस किया जो कि आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और अपना सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और Telegram चैनल को जो जरूर ज्वाइन कीजिएगा जहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। Thanks for watching, मिलेंगे आप सभी के साथ नेक्स्ट।